तो फाइनली ढूंढ लिया आपने। हाँ, मुझे उम्मीद थी आप ढूंढ लोगे। आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कक्षा दस इतिहास भारत एवं विश्व नाम की एक किताब है हरियाणा के अंदर, तो उस किताब का पाठ नंबर चार, पाठ का नाम है मध्यकालीन समाज यूरोप एवं भारत। तो इसकी आज मैं आपको एमसीक्यूज कराने वाला हूँ। चलो शुरू करते हैं। मैं हूं अजय और आप देख रहे हैं सीसीएल क्लास। आपको जो है हर एक कंप्लीट जो है बुक का सॉल्यूशन मिल जाएगा, जिसमें आपको नोट्स, अभ्यास के प्रश्न उत्तर, महत्वपूर्ण प्रश्न उत्तर, एमसीक्यूज, हर एक चीज़ की वीडियो मिल जाएगी। साथ में रिटर्न में भी है, अगर आपको रिटर्न में देखना है और या फिर वीडियोस देखनी है, दोनों लिंक डिस्क्रिप्शन में चेकआउट कर लेना। चलो अब शुरू करते हैं पहले प्रश्न से। यूरोप में मध्यकाल को क्या कहा गया? कलयुग, सतयुग। देखो अगर आपको जो है ना बुक एग्जाम में एक के नंबर के प्रश्न आते हैं, डायरेक्ट एक नंबर का प्रश्न आता है, तो उसमें उसके हिसाब से जो आपको प्रश्न और सीधा उत्तर याद करना है, बीच में ऐसे ऑप्शन ऑप्शन के चक्कर में मत पड़ना। आपको डायरेक्ट प्रश्न देखते ही उत्तर पता होना चाहिए। तो इस तरीके से अगर प्रिपेयर करोगे तो बढ़िया नंबर आएंगे। अगर आप एमसीक्यूज, क्योंकि ऑप्शन ऊपर नीचे कुछ भी कर सकते हैं वो लोग, क्योंकि अभी तक पेपर हुआ ही नहीं एक बार भी, तो पेपर होने के बाद हमें पता लग जाएगा यार कैसे कैसे पूछेंगे वो। बट बिना ऑप्शन के अगर आपको प्रिपेयर करने हैं तो सीधा प्रश्न याद करो, उत्तर याद करो, वो बेस्ट रहेगा आपके लिए। चलो अब देखते हैं पहले प्रश्न को। यूरोप में मध्यकाल को क्या कहा गया? कलयुग, सतयुग, अंधयुग, द्वापर युग। तो क्या कहा जाता था यूरोप के अंदर मध्य युग को? उसको अंधयुग कहा गया, अंधा युग कहा गया, अंधी खेती चल रही थी वहां पे। यूरोपीय समाज में पहला वर्ग किसका था? पादरियों का, सामंतों का, सामान्य जनता का, इनमें से किसी का भी नहीं। तो वो पहला वर्ग जो था वो था पादरियों का, यानी कि पुजारी लोग जो अव्वल दर्जे के माने जाते थे। और दूसरा वर्ग किसका था ये पूछ लिया। दूसरा वर्ग था सामंतों का, सामंत यानी कि शासकों का, राजाओं का कह सकते हो। यूरोपीय समाज में तीसरा यार चीटिंग हो गया है ना, पता लग गया, सामान्य जनता का था वो तीसरा वर्ग। तीन ही वर्ग थे, पादरी, सामंत और सामान्य जन। ठीक है, तीनों के तीनों मैंने लिख दिए हैं, कैसे भी पूछे जा सकते हैं तो याद होने चाहिए। ईश्वर की सेवा करना किस वर्ग का उत्तरदायित्व था? ईश्वर की यानी भगवान की सेवा कौन सा वर्ग करेगा? पादरी, सामंत, सामान्य जनता। तो कौन करेगी? पादरी वर्ग जो है उनकी सेवा करती थी। ईसाइयों का उपासना घर क्या कहलाता है? क्या कहते हैं ईसाइयों का जो उपासना घर है उसको क्या कहते हैं? गिरजाघर, मंदिर, गुरुद्वारा, मस्जिद। तो क्या कहते हैं उसको हम? गिरजाघर कहते हैं। हिंदुओं का मंदिर होता है और मुसलमानों का मस्जिद और गुरुद्वारा आपको पता ही है ना, सा, सारे पता है क्योंकि आप भारत से हो यार, टेंथ में आ चुके हो, ये सारे पता है आपको, ये याद रख लेना बस। चर्च भी कहते हैं गिरजाघर को वैसे, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं। यूरोपीय जनता को अपनी आय का कितना भाग चर्च को देना पड़ता था? कितना भाग देते थे? पांचवा, दसवां, तीसरा, सातवां। तो कौन सा भाग देना पड़ता? दसवां भाग उनको अपनी आय से चर्च को दान करना पड़ता था। यूरोपीय समाज का शासकीय वर्ग कौन सा था? पादरियों का, सामंतों का, सामान्य जन का, किसी का भी नहीं। तो जो शासकीय वर्ग था उसको क्या कहते थे? सामंत। तो ये सामंतों का वर्ग था जिसको शासकीय वर्ग कहा जाता था।
यूरोप में बड़े भूस्वामी को क्या कहा जाता था? जो बड़े बड़े ज़मीन के मालिक होते थे उनको कहते थे जमींदार, किसान, लॉर्ड या फिर सब सब कुछ, उपरोक्त सभी तीन ऑप्शन। तो क्या कहते थे उसको हम? लॉर्ड कहते थे। अंग्रेजी है भैया, जैसे लॉर्ड डलहौजी आते थे ना भारत में, आपने सुना होगा कहीं ना कहीं चैप्टर के अंदर किसी न किसी बुक में, लॉर्ड डलहौजी, लॉर्ड माउंटबेटन, पता नहीं कितने सारे लॉर्ड थे। तो लॉर्ड समझ गए ना आप, लॉर्ड क्यों लगाते थे? वो बड़े बड़े ज़मीन के मालिक होते थे। यूरोप के लोग किसका जल अपनी फ़सलों पर छिड़कते थे? क्या ही प्यारा क्वेश्चन आया हो हमारे पास में कि किस चीज़ का जो है वो पानी अपनी फ़सलों पर छिड़का करते थे, धार्मिक स्नान का, मिट्टी का, खाद का, कीटनाशक का। तो क्या लग रहा है आपको किस चीज़ का छिड़कते होंगे? हाँ जी, अगर सोचा है आपने धार्मिक स्नान तो बिल्कुल सही सोचा है। धार्मिक स्नान का वो पानी अपनी फ़सलों के ऊपर छिड़का करते थे। वहाँ पे एक त्यौहार होता था बेसिकली, तो उसके अंदर जो है वो अपने जानवरों को भी धार्मिक स्नान का पानी पिलाते थे और बहुत कुछ होता था। मठ का संचालन कौन करता था? न्यायाधीश, मठाधीश, भिक्षु, कोई नहीं। तो कौन करता था? देखो मठ है, मठ मठ, मठाधीश मिल गया ना, तुक्का मिल गया हमारा सही से, मठाधीश करता था। मध्यकालीन इंग्लैंड के लोगों की किस खेल में अधिक रुचि थी? अरे यार, क्रिकेट, धनुर्विद्या, स्केटिंग, उपरोक्त सभी। तो किसमें थी? अब आप क्रिकेट पे मत पहुँच जाना, बिल्कुल भी चीटिंग हो जाएगी नहीं तो। धनुर्विद्या में उनकी विशेष रुचि थी, उसके बाद में रुचियाँ बदलती गई। मध्यकालीन की बात कर रहे हैं हम, ये चार चीज ध्यान रखना। अगर ये मध्यकालीन हट गया ना यहाँ पे इंग्लैंड के लोगों की किस खेल में अधिक रुचि थी, तो सारों में थी उनकी रुचि, बट मध्यकालीन समाज में धनुर्विद्या में थी, बाद में उनकी रुचियाँ बढ़ती गई, फिर स्केटिंग में आई, फिर क्रिकेट में आई, ऐसे चलता गया। मध्यकालीन यूरोपीय समाज की जीवंत भाषा कौन सी थी? जीवंत भाषा क्या होती है? मतलब एक ऐसी लैंग्वेज, ऐसी भाषा जो किताबों में होती है और जो पढ़ा लिखा सियाना बंदा होता है वो उसको पढ़ लेगा, ठीक है। जैसे ये कौन सी भाषा है? ये हिंदी है ना, तो हिंदी को आप पढ़ सकते हो, मैं पढ़ सकता हूँ, कहीं भी यूज करें वो पढ़ सकता है, बट एक अनपढ़ कैसे पढ़ेगा? तो अनपढ़ को छोड़ के जो भी उस भाषा को पढ़ पा रहा है तो वो होती है जीवंत भाषा। मतलब ऐसे एक होती है बोली, जैसे हरियाणवी है वो बोली है, भाषा नहीं है ना, तो उसको हम लिखते नहीं है कहीं पे, बस ऐसे बोल बोल देते हैं। तो वही सीन है यहाँ पे भी, जीवंत भाषा जानी यानी कि वो भाषा जो हर जगह यूज होती है। तो यूरोप के अंदर वो कौन सी भाषा थी? अंग्रेजी, फ्रेंच, लैटिन, जर्मन। तो क्या सोचा आपने, कौन सी भाषा रही होगी? अगर आपने इसका सही बता दिया ना उत्तर, तो मेरे हिसाब से आपने अच्छे से चैप्टर पढ़ा हुआ है, देख लेना। अभी आपको आपके मन में सोचना है। चलो, अगर आपने लैटिन सोचा है तो बिल्कुल सही सोचा है, नहीं सोचा तो अंग्रेजी पे पहुँच गए हो ना आप, तो गलत पहुँच गए हो, ठीक है, वापिस आ जाओ भैया, लैटिन याद कर लेना। चलो अगला प्रश्न देखते हैं। तेरहवीं से पंद्रहवीं सदी के बीच भारतीय शासक वर्ग को प्राप्त भूमि अधिकार को क्या कहा जाता था? यानी कि इस समय से इस समय के बीच में जो है ना भारतीय शासक वर्ग को भूमि के अधिकार मिले हुए थे, उनको क्या कहते थे हम? सामंत, इक्ता, जागीर, जमींदारी। तो सामंत तो देखो शासक वर्ग थे यूरोप के, वो तो नहीं होने वाले। इक्ता, जागीर, जमींदारी, तो क्या कहते थे हम उसको? इक्ता कहते थे।
अब पंद्रहवीं से अठारहवीं सदी में सेम है वही शासक जिनको भूमि के अधिकार थे उनको क्या कहते थे हम? उनको कहते थे हम जागीर। उनकी जागीर थी भैया वो पहले मतलब वही चीज़ थी, उसी ज़मीन के वही अधिकार थे, पहले इक्ता के नाम से जानते थे, बाद में जागीर बन गए। जैसे बचपन में आपका नाम चिंटू मिंटू और बाद में जो है जो भी है रोहन सोहन मोहन क्या बना दिया उसका, तो वो वाला सीन है ये, ठीक है। चलो आगे देखते हैं उलेमा का अर्थ क्या है। अरे यार ये कैसा क्वेश्चन आ गया, उलेमा का अर्थ क्या है? ज्ञान रखने वाला, शासन, धर्म, धार्मिक शिक्षा। तो क्या है उलेमा? एक शब्द है जिसका मतलब होता है ज्ञान रखने वाले व्यक्ति को जो है संबोधित करने के लिए हम कहते हैं उलेमा। मकतब क्या है? मकतब भाषा, पुस्तक, विद्यालय, धर्म। तो मकतब क्या है? एक मकतब हमारा विद्यालय है, एक मतलब स्कूल के अंदर जो है लेना देना इसका मकतब का कुछ वर्ड का। मध्यकालीन भारत में राजस्थान के व्यापारी क्या कहलाते थे? बहुत ही प्यारा क्वेश्चन है। राजस्थान के जो व्यापारी थे उनको क्या कहते थे मध्यकालीन समाज में भारत में? बनिक, सेठ, वोहरा, मारवाड़ी। तो आपको क्या लगा, सेठ लग रहा होगा? नहीं भैया गलत, तो अगर सेठ लग रहा है मारवाड़ी कहते थे। राजस्थान के मारवाड़ी बड़े तेज पढ़ते हैं, आज भी पढ़ते हैं यार, वो पहले नहीं आज भी पढ़ते हैं। भारत में जिन किसानों के पास जमीन का मालिकाना अधिकार था उन्हें क्या कहते थे? किसानों के पास जिनके पास खुद की जमीन थी तो उनको क्या कहते थे हम? खुद काश्त जमीन, खुद काश्त किसान, जमीन नहीं खुद काश्त किसान कहते थे, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं। भारत के वे किसान जो किसी दूसरे की जमीन, दूसरे जमींदार की भूमि पर खेती करते हैं उनको क्या कहते हैं? खुद काश्त किसान, पाही काश्त, मंजूरिया, जमींदार। तो उनको हम क्या कहते थे? मंजूरिया कहते थे, जो मतलब ऐसे दूसरे की जमीन पे काम किया करते थे। किस शासक ने युद्ध बंदियों को दास बनाने की प्रथा पर रोक लगा दिया? कौन सा शासक था वो? उस शासक का नाम था अकबर, ठीक है ना, बाकी नहीं थे। इसने जो है अकबर, क्योंकि मुगलों का राज चल रहा था मध्यकालीन टाइम पे, तो अकबर ने वो वो शासक था अकबर जिसने जो है ना रोक लगा दी कि अब से जो भी युद्ध में बंदी बना के लाए जाएंगे उनको हम दास नहीं बनाएंगे। उसके बाद बाद में यार औरंगजेब ने फिर से कांड कर दिया, फिर चालू कर दिया था, बीच में थोड़े दिन सुकून रहा लोगों को, बट जो भी था अकबर ने अपने तरफ से कोशिश करी कि बढ़िया से बढ़िया दे पाए। चलो वीडियो करते हैं खत्म। MCQs आपके हो चुके हैं और आप इनको वन मार्क्स टाइप के क्वेश्चंस के हिसाब से प्रिपेयर कर लेना। बाकी अगर आप बोलोगे तो वन मार्क्स के मैं अलग से लिख भी दूंगा, मतलब एक एक लाइन वाले आ सकते हैं, कैसे भी आएंगे ना तो वो सारे मैं लिख भी दूंगा। अगर आपको प्रिपरेशन में इनमें भी दिक्कत आ रही है। बाकी मैंने आपके लिए बहुत कंटेंट लिख दिया है, मैं रेगुलरली काम कर रहा हूँ इस चीज़ के ऊपर। जल्दी बुक खत्म हो जाएगी, फिर दूसरी बुक आएगी, तीसरी चलती जाएगी, कंटिन्यूस अपना। चलो वीडियो करते हैं ख़त्म। मैं कवर करने वाला हूँ क्लास वन से लेके ट्वेल्थ तक सभी सब्जेक्ट की वीडियो हिंदी मीडियम और इंग्लिश मीडियम दोनों में होने वाली है, तो सब्सक्राइब कर लेना, साथ में घंटी दबा लेना ताकि कोई भी अपडेट आए टाइम से मिल जाए। क्योंकि भैया जब पेपर आते हैं ना हरियाणा में, हम इंपॉर्टेंट क्वेश्चन देते हैं और वो इतने खतरनाक इंपॉर्टेंट होते हैं कि वो पेपरों में आ ही जाते हैं फिर, तो देख लेना आपकी मर्जी है। बाकी तो पुरानी वीडियोज उठा के देख लेना, पुरानी जो पेपरों में हमने डाली थी उनमें कमेंट पढ़ के देखना। पेपरों में मतलब ऐसे था सेवेंटी नाइन्टी एटी इतने परसेंट जो था ना कंटेंट, जो क्वेश्चन हमने बताए थे वो पेपरों में आए हुए थे ऑलरेडी।
तो अच्छे से प्रिपेयर कराते हैं हम, एनालाइज करके पुराने साल के पेपरों को सारी चीज़ें देख के। अब आपको भी अगर आपका भी कोई पेपर होता है तो आप हमें जो है क्वेश्चंस वगैरह भेज सकते हो इस वाली बुक से, क्योंकि इस वाली बुक का पेपर हमारे पास अभी तो आएगा नहीं। अगर यूटी होता है या फिर कोई पेपर होता है हाफ ईयरली टाइप का कुछ भी हो रहा है तो आप हमें किसी भी वीडियो में कमेंट में बता सकते हो, तो उससे फ़ायदा होगा कि और भी स्टूडेंट की हेल्प हो पाएगी उससे, ठीक है। तो वो आपकी इच्छा है, बाकी हेल्प करनी है या नहीं करनी है। चलो मिलते हैं नई वीडियो में, बाय बाय।